नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel few minute study में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जानकारी लेंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अगर आप bihar board 11वीं में admission इस साल कराना चाहते हैं, जी हाँ दोस्तों, सत्र 2020-22 के लिए अगर आप namankan कराना चाहते हैं 11वीं में और उसके लिए ऑनलाइन कराना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने इस वीडियो को पूरा नहीं देखा तो बहुत बड़ी गलती कर सकते हो, क्योंकि ये गलती आपको ज़िंदगी भर भी झेलनी पड़ सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दीजिए और ऐसा ही bihar board से जुड़ी हर अपडेट और सही इन्फॉर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके बाद घंटे का आइकन भी दिख रहा होगा उसे भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर namankan, यानी enter me admission, यानी जिस कॉलेज स्कूल के लिए चयन, यानी जिस कॉलेज स्कूल के लिए चयन वहीं दाखिला होगा, यानी जिस स्कूल कॉलेज के लिए चयन वहीं होगा दाखिला। ये हेडलाइन है जो आप देखकर कुछ कुछ बातें समझ सकते हैं लेकिन पूरी बातें नहीं समझ सकते हैं। इसके लिए आपको पूरी डिटेल से जानकारी देते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है पूरी डिटेल में। तो देख सकते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि इंटर namankan में जिस कॉलेज या स्कूल की मेरिट सूची में छात्र का नाम चयनित होगा उसी कॉलेज या स्कूल में namankan लेना होगा। इसमें छात्र कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं। बोर्ड की माने तो छात्र मेरिट एवं उनके द्वारा चयनित विकल्प के आधार पर चयन सूची बनाई जाएगी, यानी चयन सूची बनाई जाएगी। इसको हम सरल भाषा में क्या लिखा हुआ है तो आपको बता दें कि सरल भाषा में यहाँ पर लिखा हुआ है कि इंटर में एडमिशन के लिए, इंटर में आप लोग एडमिशन के लिए सबसे पहले ofss जो वेबसाइट है bihar board के, उस पर आप ऑनलाइन करेंगे। ऑनलाइन करने के लिए आपको जो जिस कैटेगरी यानी साइंस या कॉमर्स या कुछ भी लेंगे उसके लिए आपको कॉलेज को चयन करना होगा। कॉलेज मिनिमम 10 कॉलेज और मैक्सिमम 20 कॉलेज का चयन करना होगा। अगर आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना है वो उस कॉलेज को सबसे ऊपर रखना होगा, यानी एक नंबर में वही कॉलेज को नाम देना है जिस कॉलेज में आपका पूरा मन है कि उसमें एडमिशन लेना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अभी तक लाइक नहीं, जल्दी से लाइक कर दे। चलिए तो चलिए आगे जानकारी पाते हैं। आगे जानकारी क्या लिखा हुआ है, तो लिखा हुआ है कि ऐसे में चयन सूची में जिस कॉलेज या स्कूल का नाम होगा वहीं पर छात्र को namankan लेना पड़ेगा। वही बात लिखा हुआ है कि namankan वही छात्र वहीं पर लेना पड़ेगा आपको, अगर जिस कॉलेज को फर्स्ट नंबर यानी जिसमें आपको सिलेक्टेड होता है। इसीलिए आपको बता दूं कि पहला आप जब भी ऑनलाइन करिएगा तो आप पहला नंबर पर आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उसी में आप सिलेक्ट करिएगा पहले नंबर पर। तो आगे लिखा हुआ देख सकते हैं कि वही छात्र को नामांकन लेना पड़ेगा, यानी चयन सूची में पहला नाम जिस कॉलेज या स्कूल का होगा वहीं पर नामांकन होगा। इसके बाद जो भी कॉलेज या स्कूल सूची में होगा वहां छात्र नामांकन नहीं ले सकेंगे। अगर छात्र चयनित कॉलेज या स्कूल में नामांकन नहीं लेते हैं तो उनका नाम उनका नाम वर्तमान सत्र से O F S S system से हटा दिया जाएगा। बोर्ड की माने तो अगर किसी छात्र का छात्र का मनपसंद स्कूल या कॉलेज नहीं मिलता है तो इसको स्लाइड अप के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये यहाँ से और यहाँ तक की बातें क्या लिखे हुए ध्यान पूर्वक सुनिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर छात्र जिस यानी ऑनलाइन कराने पर जो कॉलेज को चयन करते हैं उस कॉलेज में से अगर वो जिस कॉलेज में अगर वो एफ एस एस वेबसाइट है उस वेबसाइट में आपको चयनित करेगा किस कॉलेज के लिए आप लायक हैं, उसी में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। अगर आप नहीं उसमें आप लेना नहीं चाहते हैं तो आपको O F S S system से हटा दिया जाएगा, आपका वर्तमान सत्र से आपको नाम हटा दिया जाएगा, यानी आप नहीं नामांकन ले सकते हैं। इसीलिए आपको बता दूं कि जब भी आप ऑनलाइन करेगा तो फर्स्ट नंबर पर वही कॉलेज का नाम रखिएगा जिस कॉलेज में आप एडमिशन कराना चाहते हैं। अगर आपसे ये गलती हो जाए कि अगर आप नहीं कर ऐसा, अगर आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं और उस कॉलेज का फर्स्ट नंबर पर नाम नहीं दे पाए तो आपको लिए क्या है, तो आपके लिए यह है कि कॉलेज नहीं मिलता है आपका मनपसंद तो वो स्लाइड अप के लिए आवेदन कर सकते हैं। स्लाइड अप क्या है, तो स्लाइड अप वही है जो आप कॉलेज का चयन करते हैं और कॉलेज आपको ना पसंद यानी आप पसंद नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए स्लाइड अप के आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड द्वारा विचार किए जाने पर छात्र या स्कूल कॉलेज बदल सकता है, यानी स्लाइड अप का आवेदन करने पर आपका बोर्ड का जो बोर्ड के द्वारा आपको सोच विचार कर आपके स्कूल कॉलेज चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्लाइड अप के लिए आवेदन करना होगा। इसके लिए आपको बता दें कि ये ये सब आपको बहुत ही झमेला वाला काम होता है, इसलिए आप लोग डायरेक्ट फर्स्ट नंबर पर उसी कॉलेज को चुनिएगा जिसमें आपको एडमिशन लेना है। तो बता दें कि स्लाइड अप प्रक्रिया क्या है, यानी स्लाइड अप प्रक्रिया तहत उच्च प्राथमिकता वाले स्कूल या कॉलेज में नामांकन के लिए चुना जाता है। चुने गए कॉलेज या स्कूल को दूसरे चरण में लॉगिन कर वेबसाइट पर सुनिश्चित करना होगा। अगर छात्र निच-, निचले विकल्प वाले स्कूल या कॉलेज में नामांकन नहीं लेते हैं तो स्लाइड अप के जरिए उनके मामले पर विचार नहीं किया जाएगा। ये तो स्लाइड अप की प्रक्रिया है। आपको बता दें कि नामांकन का कट ऑफ क्या है, जारी किया हुआ है। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको नामांकन के लिए कट ऑफ होता है स्कूल का, जिसमें आपको कितना रिजल्ट रहेगा तो आपको इस कॉलेज में हो जाएगा एडमिशन। आप इसके लिए 2019-21 यानी कट ऑफ जो जारी किया गया है, जारी कर दिया गया है bihar board के द्वारा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं कि कैसा कट ऑफ है आपके स्कूल कॉलेज का पिछले साल, उसी प्रकार इस साल भी कट ऑफ होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अगर अच्छा लगे जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे में इस तीर के नीचे में देख सकते हैं सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन, वहाँ पर क्लिक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही बिहार बोर्ड से जुड़ी हुई अपडेट पाने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।